हेलो दोस्तों, मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। गणपति का त्यौहार आ रहा है। घर में अलग अलग चीज़ों से Modak बनाए जाते हैं। इसलिए मैं आज आपके साथ गेहूँ के आटे के दानेदार Modak की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही कम सामान से झटपट बन भी जाते हैं। चलिए फिर आज Ganpati special गेहूँ के आटे के Modak बनाते हैं। Modak बनाने के लिए सबसे पहले तगार बनाएँगे। इसके लिए एक पैन को गर्म करेंगे और इसमें पौना कटोरी चीनी डालेंगे। ये 250 ग्राम की कटोरी है, इसलिए चीनी वज़न में लगभग 180 ग्राम है। तगार बनने के बाद इसकी क्वांटिटी बढ़ जाती है, इसलिए चीनी की क्वांटिटी कम रखी है। अब जिससे चीनी मापा था, उसी कटोरी से आधा कटोरी इसमें पानी डालेंगे और चीनी मेल्ट होने तक इसे लगातार घुमाते रहना है। इसे बनाते समय गैस की फ्लेम हाई होनी चाहिए और हाई फ्लेम पे ही ये प्रोसेस करना है। चीनी अब अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। इसे तीन से चार मिनट के लिए ऐसे ही पकने देंगे। इसे पकाते समय ऐसे ही चलाना है। चीनी पकते हुए तीन मिनट हो चुका है। इसमें से झाग भी आने लग गया है और ये गाढ़ी भी हो चुकी है। इसे उंगलियों से इस तरह से चेक करेंगे। इसे टच करने के बाद उंगलियाँ आपस में चिपक रही हैं तो ये हो चुका है। अब इसमें आधा छोटा चम्मच घी डालेंगे। घी डालने से तगार सॉफ्ट और दानेदार बनते हैं और इसमें मार्केट जैसे मिलने वाले तगार की तरह गुठलियाँ भी नहीं पड़ती और घी को भी इसमें अच्छे से मिला लेंगे। घी मिक्स होने के बाद अब गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे लगातार इसी तरह घुमाना है। जैसे जैसे चाशनी ठंडी होगी वैसे वैसे ये ड्राई होने लग जाएगा, इसलिए इसे लगातार घुमाते रहना है। ये देखिए इसका कलर चेंज होने लग गया है। छोटी छोटी बातों का ध्यान रखा तो ये घर में ही मार्केट से अच्छा बनाया जा सकता है। और एक बार बनाने के बाद इसे तीन से चार महीने तक एयर टाइट कंटेनर में रखें, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और जब भी कोई डेजर्ट या लड्डू बनाए, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये ड्राई होने लग गया है। गैस के ऊपर मैं इसे अच्छे से नहीं घुमा पा रही हूँ, इसलिए मैं इसे नीचे निकालूँगी। और नीचे निकालने के बाद फिर से इसे इसी तरह घुमाते रहेंगे। ये काफ़ी टाइट हो गया है, इसलिए इसे मैं अब स्पून से घुमाऊँगी ताकि मुझे इसे घुमाने में आसानी हो। जैसे जैसे ये ड्राई होगा, ये दानेदार चूरा बनता जाएगा। अगर इस समय इसे घुमाया नहीं तो इसकी गांठें पड़ जाएँगी और बूरा या तगार नहीं बन पाएगा। इसे इसी तरह स्पून से प्रेस करते हुए इसकी सारी गुठलियाँ निकाल देनी है। धीरे धीरे ये बारीक हो चुका है और डबल भी हो गया है। इसका कलर देखिए कितना वाइट आया है और ये क्वांटिटी में डबल भी हो गया है। होममेड दानेदार तगार बनके तैयार है। अब फिर से एक पैन को गर्म करेंगे, उसमें दो चम्मच देसी घी डालेंगे और घी को मेल्ट करेंगे। घी के बने हुए आटे के Modak काफ़ी टेस्टी बनते हैं, इसलिए इसे स्किप ना करें। घी मेल्ट हो जाने के बाद अब इसमें एक कटोरी गेहूँ का आटा डालेंगे। वजन में ये 250 ग्राम है। ये वही कटोरी है जिससे तगार बनाने के लिए चीनी लिया था। और इस आटे को घी में लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भूनेंगे। आटे को भूनते समय गैस की फ्लेम हाई नहीं करनी है, इसे लो फ्लेम पे ही लगातार चलाते हुए भूनेंगे।
आटे को भूनते हुए तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अगर भूनते हुए इसमें कोई गांठें पड़ रही हैं तो चम्मच या स्पैचुला से इस तरह प्रेस करते हुए उनको निकाल लें। अब इसे भूनते हुए लगभग छः मिनट हो चुके हैं। इसमें अब हल्का ब्राउन कलर आने लग गया है। अब इसमें बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। इसमें एक चम्मच बारीक कटा हुआ पिस्ता ऐड करेंगे। एक चम्मच बारीक कटा हुआ बादाम और एक छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ काजू। आप अपनी पसंद से इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं और फिर से इसे लगातार घुमाते हुए पकाना है जब तक इसमें हल्का ब्राउन कलर ना आ जाए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी बनाई हुई नई नई रेसिपी की अपडेट्स आपको मिलती रहे। अभी आटा अच्छे से भून चुका है, इसका कलर भी हल्का ब्राउन हो गया है और इसका एरोमा भी काफ़ी अच्छा आ रहा है। अब इसमें दो छोटे चम्मच मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो ना डालें। और तीन से चार कुटी हुई इलायची का पाउडर और इन्हें भी अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है। ये अच्छे से भुन भी चुका है और इसका कलर काफ़ी अच्छा भी आ गया है, पर इसे भूनते हुए थोड़ा और डार्क करेंगे क्योंकि इसमें तगार डालना है और तगार डालने के बाद इसका कलर थोड़ा लाइट हो जाएगा। अब इसका कलर काफ़ी डार्क हो गया है। इसे भूनते हुए मुझे सात से आठ मिनट लगे। अब गैस की फ्लेम बंद करेंगे और इसे लगातार फिर से ऐसे ही घुमाएँगे ताकि ये नीचे से जले नहीं और हल्का ठंडा भी हो जाए। अब इस भुने हुए गेहूँ के आटे को एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब ये इतना ठंडा हो चुका है कि हाथ से टच हो सके। अब इसमें तगार डाल देंगे। गेहूँ का आटा हल्का गर्म हो उस समय ही तगार डालें ताकि तगार इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए और अलग-अलग न दिखे। तगार डालने के बाद अगर ये थोड़ा ड्राई लग रहा है तो इसमें एक चम्मच मेल्टेड घी और ऐड कर सकते हैं और फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लें। मैंने भी इसमें एक चम्मच मेल्टेड घी डाला क्योंकि तगार डालने के बाद ये थोड़ा ड्राई हो जाता है। अब ये अच्छे से बाइंड होने लग गया है। अब इसके Modak बनाएंगे। यहाँ पर मैंने तीन पत्ते वाले Modak का छोटा सांचा लिया है। ये इजीली मार्केट में मिल जाता है। इसी से ही सारे Modak तैयार करेंगे। अब इस Modak के सांचे को तीनों जगह से लॉक करेंगे। भुने हुए आटे को इसमें डालेंगे और अंगूठे या उंगलियों से प्रेस करते जाएंगे ताकि इसके अंदर से कहीं पे गैप ना छूटे। इसे पूरा भरने के बाद फिर से अंगूठे से प्रेस करेंगे। फिर इस सांचे को हल्के हाथों से ओपन करेंगे। ये देखिए गेहूं के आटे का प्यारा सा Modak बनके तैयार है। इसी तरह से ही सारे Modak बना लेंगे। एक कटोरी गेहूं के आटे में ही भरपूर Modak तैयार हो जाते हैं। अब इसकी प्लेटिंग करेंगे। इस गणपति में आप इसे ज़रूर बनाएं। ये बहुत ही सस्ता, झटपट बन जाने वाला टेस्टी Modak है जिसे कोई भी आसानी से बना सकता है। मेरी आज की रेसिपी का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी बनाई हुई आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें ताकि आगे भी मैं आपके साथ ऐसी नई नई रेसिपी शेयर करती रहूं और आप भी इसे घर में ज़रूर बनाएं।